Hello friends, welcome to my channel of technical Surin friends, आज का हमारा topic होरने वाला है SR latch SR latch, हमारी latches क्या होती है latches हमारी basically storing element होते है तो SR latch क्या है SR latch को आज हम लोग यहां पे देखेंगे SR latch basically two gates से मिलके बनी होती है two type के gates से एक होता है, NOR gates नौर गेट से एंड नेंड गेट से लेटिस क्या होती है लेटिस बेसिकली क्रोस कपल गेट होती है तो अब हम ऐसा लेज ऐसा लेज नौर गेट से देखेंगे नौर गेट से ऐसा लेज यहां पर देखें तो अब हम लोग यहां पर नौर गेट से फिगर देखते हैं ऐसा ल तो नॉर गेट का फिगर अ करIST कि बना लिए हैं अब क्या होती है क्रॉस कपल गेट वोते हैं अगर और फिल्प्लॉक तो क्रॉस कपलिंग करा देते हैं यह देखो मैंने इसकी ब्रॉस कपलिंग कर आई और यहाँ पर यह देखो यह इसकी cross coupling होई यह output है यह output है इसको main output बोलते है Qn plus 1 यह हमारा main output होता है main output और यहाँ पर यह मिलता है Qn plus 1 का bar यानी main complemented output यह है इसको बोलते हैं Qn और यह हुआ Qn का bar यह हुआ previous output और यह हुआ previous complement output और इसको हम लोग इस terminal को s-terminal और इसको r बोलते हैं इसको set input बोलते हैं set input बोलते हैं और इसको reset input बोलते हैं तो sort में हम इसको s-input और इसलिए हम इसको s-r latch बोलते हैं तो यह था introduction of s-r latch अब हम आते हैं s-r latch कैसे बना या उसको s-r latch ही क्यों बोलते हैं ठीक है अगेन आम figure draw करेंगे थोड़ा सा boring हो सकता है figure आप लोग को बट आप अगर बार बार figure बनाएंगे देन आपको practice उतनी ही अच्छी होगी digital electronic में truth table and figure बहुत important let इसको मैंने a terminal माना और b terminal माना अभी मुझे नहीं पता कौन सा terminal set है कौन सा terminal set reset है यह output qn यह qn plus 1 बार और यहां पर यह जो output मिल ला था यह है qn and यह है qn का बार ओके तो हमारे पास क्या input है input हमारे पास है ए वा भी तो number of inputs कितने number of inputs ए वा भी है input के कितने combination बनेंगे number of combinations number of combinations बरावर 2 की पावर n होते हैं और n equal to 1 and 2 तो 2 की पावर 2 मतलब 4 combination बनेंगे a and b के एवा b के 4 combination कुछ इस type से बनेंगे 0011 यह बनेगा 01 यह बनेगा 01 यह बनेगा 01 यह चार combination बनें ठीक है इस type से देखो 001 10 and 11 यह चार combination हमारे अभी तक बनेंगे अब हम देखते हैं पहला case 1 case 1 case 1 में हमने माना a equal to 0 and b equal to 0 यह वाला case ले रहे हैं ठीक है a equal to 0 provide किया and b equal to 0 provide किया ठीक अब यह norget first माल लो and यह norget two months basically अब मुझे थोड़ी देर के लिए some time के लिए a और b को यह माल लिए अब थोड़ी देर के लिए मैं focus करूँगा norget पे किस पे norget पे मेरा focus रहेगा थोड़ी देर के लिए norget का symbol आपको उपर भी बना हुआ यहाँ पे भी बना देता हूँ ठीक है यह first input है and यह second input है यह y बराबर norget a plus b का bar y बराबर a plus b का bar का मतलब है union algebra में a dot b a bar और dot b bar का a dot dot b bar यह मतलब होता है इसकी truth table पे आ जाता है norget की यह हुआ first यह हुआ second और यह हुआ y यह 0 यह 0 यह 1 यह 1 0 1 0 1 ठीक अब 0 plus 0 is 0 और 0 का bar 1 0 plus 1 is 1 1 का bar 0 1 plus 1 is also 1 and 1 का bar 0 यह truth table आई किसकी norget की तो norget का output 1 का यह 0 का यह जब एक भी input आपका 1 है एक भी input one input of one input of norget norget के थोड़ा सा जाना पड़ेगा one input of norget equal to one then then output output equal to क्या जीरो देखो यहाँ पे जीरो यहाँ पे जीरो यहाँ पे जीरो यहाँ पे जीरो यह जो इतना important part मैंने आपको बताया यह आपको याद रखना है नोट कर लीजिएगा ठीक है यह बहुत ही important part है अब आते हैं हम लोग मैं एक बार इसको सही से ड्रौ कर देता हूं ठीक है तो नौर गेट पे था मैं नौर गेट पे और नौर गेट का मैंने जो आपको बताया यह यह जो मैंने आपको फर्स्ट और सेकेंड वाला बताया जीरो जीरो वन वन जीरो वन जीरो वन यह यह output 1 एक ही case में देगा बागी तीनों case में output 0 देगा और एक भी input 1 होने पर यह output 0, 0 and 0 मिल दाए ठीक है अब यहाँ पर a equal to 0 दे दिया, b equal to 0 दे दिया तो input यह Qn बार है तो यहाँ पर second वाले nor gate पर देखो यहाँ पर यह Qn है यह Qn यहाँ से attach हुए इस तरीके से यहाँ पर आते हैं हम लोग इस पूरा case 1 पर आ जाते हैं nor gate का मैंने यहाँ पर आपको अलग से टोटेविल दे दिया ठीक है nor gate का मैंने पूरा टोटेविल आपको दे दिया यहाँ पर input Qn है और यह b equal to 0 है तो Qn प्लस 1 बार क्या होगा देखो nor gate 2 का output नौर 2 का output क्या होगा 0 प्लस Qn का बार and 0 प्लस Qn का बार Qn प्लस 0 something प्लस 0 is 1 प्लस 0 is 1 0 प्लस 0 is 0 तो Qn प्लस 0 is किसी में भी 0 add करेंगे तो वही रहेगा Qn and Qn का बार मिलेगा देखो इस टाइप से तो हमें जो output मिला वो क्या मिला Qn का बार मतलब nor पे 2 output जो मिला वो Qn का बार मिला मतलब Qn क्लस 1 का बार equal to Qn बार important है वैसे ही जब यहाँ पे यह previous input क्या था previous output क्या था Qn बार यहाँ पे Qn बार आया होगा इस वाले nor 1 पे आओ nor 1 पे output क्या मिलेगा nor 1 पे output 0 प्लस Qn का बार का होल बार यह क्या मिला 0 प्लस Qn बार is Qn बार का बार and Qn बार का बार is Qn तो इस पे क्या output मिला Qn प्लस 1 इक्वल टू यहाँ पे Qn मिला देखो तो जब input A equal to 0 and B equal to 0 है तो हमें से conclusion क्या मिला conclusion यह मिला इसको note करने के बाद यहाँ पे note करेंगे conclusion यह मिला A equal to 0, B equal to 0 पे conclusion यह मिला Qn प्लस 1 equal to देखो Qn मिला है पता नहीं Qn क्या है 0 है कि 1 है but Qn प्लस 1 equal to Qn मिला and Qn प्लस 1 का बार equal to Qn बार मिला है यह case 1 था पूरा यह case 1 था और इस state को क्या बोलते हैं जब Qn plus 1 equal to Qn हो and Qn plus 1 का बार Qn बार हो तो ऐसी state को हम लोग बोलते है hold state क्या बोलते है hold state तो note कर लेंगे case 1 complete हो गया है case 1 मैंने बहुत ही अच्छे से describe किया है ठीक है अब आते है case 2 पे इसकी PDF आपको मिल जाएगी तो आपको note करना note कर लीजिए बाकाइदा यह आपको save मिलेगा new page पे आते हैं हम लोग case 2 case 2 case 2 मैंने बताया A वा B के कितने combination बनेंगे 0 0, 0 1, 1 0 and 1 1 यह चार combination बनेंगे तो case 2 में A एक्वल टू 0 and B एक्वल टू 1 पुट कर लेते हैं अब हम यहाँ पे देखते हैं A एक्वल टू 0 वा B एक्वल टू 1 मैं एक बार फिर से figure ड्रॉ करूंगा नौर लेच का ऐसा नौर लेच मतलब नौर गेट से लेच बनी होई का figure इस figure से क्या रहता है explain करने में और आपको समझने में दोनों में आसानी रहेगी ठीक है यह qn प्लस 1 था यह qn प्लस 1 बार था यह qn था यह qn का बार था यह terminal a था यह terminal b था ओके फ्रेंट्स यहां पर equal to equal to हम क्या दे रहें अब 0 दे रहें and b equal to 1 दे रहें अब नौर गेट की property क्या थी previous में देखो नौर गेट की property यह थी कि एक भी input अगर 1 है एक भी input अगर 1 है तो output क्या था 0 देखो एक भी input अगर 1 है तो output 0 तो वैसे ही यहां पर एक भी input 1 आते ही यह directly आपको output क्या दे देगा directly आपको output मिल जाएगा 0 यह की भी input आपको 0 मिलते ही यह आपको output क्या दे देगा 0 और जब ऐसी situation हो और यहाँ पर qn बार है previous में हमें नहीं पता यहाँ पर qn बार है तो यहाँ पर तो qn बार ही होगा अब यह qn बार है तो qn बार प्लस 0 एक वाल टू next state हमें क्या मिलेगी next state जो मिलेगी यह qn बार है तो यहाँ पर यह qn qn प्लस 1 एक वाल टू qn प्लस 1 एक वाल टू qn बार प्लस 0 का होल बार यहाँ पर यह qn मिलेगा ठीक है और previous state b equal to 1 देने पर sorry for that one second एक बार मैं फिर से clear कर देता हूँ पूरा गरबड हो गया यह ठीक है तो देखो हम लोग कहाँ पर थे शुरू से start करते हैं यह a terminal था यह b terminal था a equal to 0 देना था and b equal to 1 देना था a equal to 0 and b equal to 1 देते ही A equal to 0 देते ही and B equal to 1 देते ही मैंने आपको बताय था यह previous lecture में sorry for that previous मैंने बताय था एक B input अगर 1 है then output is 0 और दोनों input अगर 0 है then output is 1 अब simple सथा देखो एक B input अगर 1 है तो output क्या हो जाएगा? B equal to 1 आते ही main output आपको मिल जाएगा 0 main output 0 यानि Qn plus 1 bar is 0 कब B equal to 1 वैसे ही हमें previous output नहीं पता है यहाँ पे previous output हमें नहीं पता है हमें इतना पता है B equal to 1 whatever Qn Qn is 0 और 1 हमें Qn की information नहीं है यहाँ पे Qn क्या था? हमें नहीं पता बट B equal to 1 आते ही यहाँ पे हमें output क्या मिल जाएगा? 0 मिल जाएगा यहाँ पे Qn बार है वैसे ही Qn बार equal to 0 मिलते ही Qn बार equal to 0 मिलते ही जब यहाँ पे 0 आया तो यहाँ पे 0 आया यह 0 आते ही यहाँ पर 0 आएगा और Qn प्लस 1 इक्वल टू क्या मिल जाएगा जब input 00 होते हैं तब output क्या होता है नौर गेट का 1 तो Qn प्लस 1 इक्वल टू 1 और जब यह situation होती है A इक्वल टू 0, B इक्वल टू 1 then Qn प्लस 1 का output 1 and Qn प्लस 1 का बार इस 0 then ऐसी state को हम लोग, set state बोलते हैं क्या बोलते हैं, set state यह था case नमबर 2 next चलते हैं हम लोग, case नमबर 3 पर, इस पर चलते हैं case नमबर, case नमबर 3, A एक्वल टू 1 and B एक्वल टू 0 figure रिड्राउ करते हैं यह A है, यह B है, यह Qn प्लस 1 है, यह Qn प्लस 1 का बार है यह ओगए, यह ओगए, यह Qn प्लस 1 का, Qn का बार है, ठीक है यह होगए, srlac using norget, अब A equal to, A equal to 1 दे रहा है and B equal to 0, A equal to 1 देते ही, यह मुझे नहीं पता, whatever Qn बार इसका information नहीं है, what is previous output complement and यहां पे यह Qn what is previous output, इसका information नहीं है, but A equal to 1 आते ही norget की property बोलती है कि एक terminal पे अगर 1 आ जाए, तो output directly क्या हो जाता है, 0, यह 0 आ गया, अब 0 आते ही, 0 आते ही यहां पे 0 आ जाएगा, previous नहीं पता था, अब 0 आते ही, यहां पे 0 आया and 0, 0 का output is 1, तो Qn A equal to 0, B equal to 1, sorry A equal to 1 A equal to 1, B equal to 0, then Qn plus 1 is 0 and Qn plus 1 का complement is 1, ऐसी state को हम लोग बोलते हैं, reset state क्या बोलते हैं, reset state, जब main output आपका 0 हो and main output का complement 1 हो, तो ऐसी state का हम लोग reset state बोलते हैं, यह उसका figure है, फिर आते हैं हम लोग case number 4 पे, case number 4, A equal to 1 and B equal to 1, figure रिड्राओ कर देता हूँ, A equal to 1, B equal to 1, यहाँ पे यह मिलेगा Qn plus 1, यहाँ पे मिलेगा Qn1 का बार complement, यह था Qn और यह था Qn का complement, A equal to 1 and B equal to 1 देते ही, मैंने बोला एक भी टर्मिनल पे अगर input 1 है, then output is whatever Qn and Qn bar, नहीं पता Qn क्या है और Qn bar क्या है, but Qn plus 1 is 0 and यहाँ पे भी input 1 होने पे Qn bar plus 0, तो A equal to 1 and B equal to 1, तो Qn plus 1 is 0 and Qn plus 1 bar equal to 0, but it is not possible, not possible, ठीक है कि Qn plus 1 भी 0 हो जाए and उसका complement भी 0 हो जाए, this state is invalid state, क्या बोलेंगे ऐसी state को, invalid state, तो इस तरीके से हमने यह चार combination के input देखे, previous एकदम के लिए नहीं एक बार इसकी summary बोल देता हूँ, case 1 था, ठीक है, A equal to 0, B equal to 0, तब A equal to 0 and B equal to 0 पे हमें, same output मिल ले था, Qn plus 1 is equal to Qn, and Qn plus 1 bar equal to Qn bar, मतलब hold state आ रही थी, ठीक है, ऐसी state को hold state बोलेंगे, next जो हमने देखा, next हमने देखा, A equal to 0 and B equal to 0 पे हमें क्या मिल लेगे, set state, यानि कि B input पे 1 देने पर, हमें output 1 मिल ला है, यानि हमें set output मिल ला था, वैसे ही, third case में, third case में क्या था, A equal to 1 देने पर, B equal to 0 देने पर, हमें क्या मिल ला था, reset मिल ला था, वैसे ही case number 4 हमारा invalid था, A equal to 1 and B equal to 1 पे invalid state मिल ला ही थी, इस तरीके से हमें ये 4 case देखे, sr latch using, sr latch using nor gate, अब हम इसकी true table और इसका पूरा summarize कर देता हूँ मैं, तो sr latch, nor gate, तो 4 case हमारे बन लएते हैं, ये 4 case में आपको बना के दे देता हूँ यहां पर, ये 4 case बने, A equal to 0, oh sorry, A equal to 0, B equal to 0, Qn plus 1 equal to Qn, and Qn plus 1 का बार equal to Qn बार, ये था Qn output and ये Qn का बार, वैसे ही, इस वाले पर case 2 पर A equal to 0 and B equal to 1, तो Qn plus 1 equal to 1 मिला है, and Qn plus 1 का बार equal to 0, case number 2 था ये, वैसे ही, A equal to 1, and B equal to 0 पर, Qn plus 1 पर 0, and Qn plus 1 का बार equal to 1, and ऐसे ही, case number 4 पर, A equal to 1, and B equal to 1 पर, Qn plus 1 पर, Qn plus 1 पर, Qn plus 1 का बार equal to 0, तो इसको हमने बोला था, इस state का हमने बोला था, ये हमारी hold state थी, hold state, ये hold state क्यों थी, because इसमें जो data था, Qn plus 1 को Qn, जो previous output था, वही output हमें, next output पर, main output पर मिल दा था, इसको बोलेंगे, set state, क्या बोलेंगे, set state, set state क्यों, B equal to 1 पर देने पर, main output 1 था, sorry, main output 1 आ जाए, तो S state को set state, and main output को complement 0 था, ठीक है, ये थी हमारी, reset, state, reset state थी, ये हमारी main output हमारा 0 था, S state को, reset state, and main output को complement 1 था, and, ये हमारी थी, invalid state, fourth state थी, invalid state थी, invalid क्यों थी ये, because, tono output, Qn प्लस 1 जीरो, and Qn प्लस 1 का complement is 0, ये हमारी थी, अब आते हैं, main, इसको ऐसा, let's क्यों बोलते हैं, तो देखो, B input पे 1 देने पर, B input पे 1 देने पे, output क्या है, main output 1 है, यानि, set output है, तो B input 1 को, इसको बोलेंगे, set input, यानि, B input पे 1 देने पे, हमारा, set state मिल लगी, तो इसको set input, that's why, हम B terminal को, set terminal, यानि, S terminal, और इसको हम, reset, r equal to 0, देखो, इसको set बोला, और, यहाँ पे आजाओ, यहाँ पे, equal to 1 देने पे, equal to 1 देने पे, qn plus 1 equal to 0, मतलब, reset state मिल लगी है, तो इसको बोलेंगे, reset input, और reset input, इसको हमने, r बोली है, that's why, यह मिलके हमारा, इस terminal को, r terminal, और इसको sr, और इसी लिए, यह हुई, sr latch, sr latch, using, nor gate, sr latch, using nor gate, यह इसलिए, sr latch, using nor gate, हुई, तो friends, बहुत ही, important discuss, था, हमारा, discussion था, यह हमारा, एक बार, पूरा go through, ओलेंगे, इस में, इस lecture में, पूरा go through, level लेंगे, हम लो, किये, मैंने, देखो, starting से, sr latch, आपका discuss किया, ठीक है, उसके बाद, हम लोगों ने, case 2, case 3, case 4, and पूरा summarize, तो, thanks for watching, my channel, technical strength, अगर lecture, आपको पसंदा, then friends, please, channel को, subscribe करने, और comment box, में बताएं, कि आपको, कैसा लगा, हमारा ये, video,